जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और जो बच्चों ने ये कहा था कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा बढ़ा दिए जाएँ सर और जो है टाइम बढ़ा दिया जाए वीडियो का, तो उनकी बात जो है सराखों पे और जो है आज से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप लोग को ज़्यादा मिलेंगे और जो है टाइम ड्यूरेशन भी ज़्यादा रहेगा। ठीक है, तो इसी प्रकार अपने उद्देश्य के प्रति आप समर्पित रहें। इस भावना को, इस, इस जो है आपके उत्साह को मैं जो है सलाम करता हूं। तो आइए सबसे पहले हम एक शुभ विचार पे चर्चा करें, देन उसके बाद हम अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। तो यहाँ भगत सिंह, आदरणीय सम्मानी भगत सिंह के बारे में तो आप लोग को पता ही होगा, ठीक है, इनके बारे में क्या बखान करें, है ना। तो इनका अनुभव क्या कहता है, इनका उद्देश्य क्या कहता है, उस पर चर्चा करेंगे और जोड़ेंगे हम छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर से, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। क्लियर? तो आइए देखें कि इंसान तभी कुछ करता है जब वह अपने काम के औचित्य को लेकर सुनिश्चित होता है। और ये बिल्कुल सही बात है साथियों, जिस प्रकार आप लोगों ने अपनी निरंतरता इस प्रकार से बनाई हुई है और साथ में जो है एक स्तर रखा है युद्ध का, तैयारी का, वो बिल्कुल इस पे जो है बिल्कुल फिट फिट बैठता है इन भावनाओं पे, क्योंकि जो आपने उद्देश्य निश्चित किया, सुनिश्चित किया है, टारगेट बनाया है अपना कि हमें छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर का पोस्ट लेना है, मतलब लेना है, उसी उद्देश्य के साथ साथियों अपनी तैयारी और निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें। तो आइए अब अपना प्रश्न सत्र प्रारंभ करते हैं। छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर कोर्स के बारे में मैंने क्लियर बताया है पहले वीडियो में। जो भी बच्चा इसे पहली बार देख रहा है उससे निवेदन करना चाहूँगा कि पहले वो चैनल को सब्सक्राइब करे, देन बेल आइकॉन दबाए ताकि उसे नोटिफिकेशन मिल सके और वो जो है अपनी निरंतरता हमारे साथ जारी रखे 25 जुलाई से 25 अगस्त तक के। क्लियर? तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा टॉपिक है भारत का भूगोल, और भारत के भूगोल में जो है हमारा जो विषय है भारत का भूगोल है, और भारत के भूगोल में आज पढ़ने वाले हैं भारत का मानसून और साथ में वनस्पति और साथ में मिट्टी से रिलेटेड जो प्रश्न पूछा जाता है उन्हें देखेंगे। पहले हम रिवाइज करते हैं कि पिछली कक्षा में हमने क्या देखा था। क्लियर? तो साथियों पिछली कक्षा में हमने पर्वतों की स्थिति भी देखी, आज जो है दक्षिण भारत की पर्वतों की स्थिति देखेंगे। क्यों? क्योंकि मानसून के लिए बहुत अनिवार्य है कि हमारे दिमाग में, हमारे माइंड में ये सेट होना चाहिए मैप। और मैं बार बार बोलता हूँ कि सारा स्टडी जितना भी आप करते हैं वो मैप ओरिएंटेड करें तो ज़्यादा बेहतर है। तो जब भी मैं पढ़ाऊँ तो मैप बना बना के जो है प्रैक्टिस करें। तो आइए, बताया था मैंने कि भारत को जो है चार भौगोलिक दृष्टिकोण से बांटा है, मतलब कि भारत जो है चार भौगोलिक क्षेत्रों में विभक्त है। कितने भौगोलिक क्षेत्रों में विभक्त है? चार भौगोलिक क्षेत्र में। पहला है आपका उत्तर का विशाल पर्वत श्रृंखला, जिसे कि हिमालय श्रृंखला कहा जाता है, ठीक है, ये पूरा भाग है।
देन उसके बाद आपका भारत का मैदान, फिर उसके बाद पेनिनसुलर प्लेटू जिसे कि प्रायद्वीपीय भारत का पठार कहा जाता है। देन उसके बाद आपका पश्चिमी घाट, पश्चिमी तट और पूर्वी तट, और साथ में आपका अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप को मिला दिया गया है एक साथ, तो इसे जो है चौथे पार्ट में रखा जाता है। पहला कौन सा है? हिमालय का पर्वत श्रृंखला। देन उसके बाद आपका महानदी बेच, महानदी बेसिन बोलता हूँ भाई, आपका गंगा का मैदान, मैदानी क्षेत्र, फिर उसके बाद आपका पेनिनसुलर प्लेटू, फिर उसके बाद है आपका क्या, मतलब भारत के तट एवं द्वीप समूह। इसे चार भागों में बांटा गया, हमने पढ़ा। तो आइए महोदय, हम जो है इसे क्लियर रूप से ये देख लें कि कहाँ कहाँ कौन कौन से पर्वत स्थित है, कि जब मैं आप लोग को समझाऊं मानसून के बारे में तो कोई कंफ्यूजन ना हो। बोर्ड महोदय इधर आएंगे क्या? नहीं आएंगे, नाराज हैं आज थोड़ा सा, ठीक है कोई बात नहीं, यहीं से समझ लेते हैं। आइए देखो भाई साथियों, दरअसल बात कुछ इस प्रकार से है कि हमने पढ़ा ट्रांस हिमालय के बारे में, जिसकी जो है चार श्रृंखला है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। ठीक है, पीर पंजाल का भाग को कहा जाता है कि ये जो है वृहद हिमालय का भाग है, लेकिन कुछ भाग जो है वृहद हिमालय के साथ है, लेकिन इसे ट्रांस हिमालय का ही भाग लिया जाता है। क्लियर, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसे। उसके बाद है आपका वृहद हिमालय, जो कि नंगा पर्वत से लेकर नामचा पर्वत तक के विस्तृत है। और भारत में अगर कहा जाएगा कि प्रश्न पूछा है सीधा सीधा कि इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आपकी कंचनजंगा, जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है। कुछ बच्चों का सवाल उठ रहा होगा, सर के टू क्यों नहीं लेंगे, तो के टू लिया जा सकता है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। अगर ऑप्शन में कंचनजंगा दिया है तो कंचनजंगा को सही आंसर लिया गया है। ठीक है, तो आपका के टू जो है वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर मतलब कि पीओके वाले पार्ट में है, गॉडविन ऑस्टिन के टू कहा जाता है इसे। ठीक है, भारत की सबसे ऊंची चोटी। क्लियर। देन उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि आपका अगर बोलेगा कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है, तो माउंट एवरेस्ट है, जो कि नेपाल में स्थित है। क्लियर। अब देखो ये वाला क्षेत्र जो है मरुस्थलीय क्षेत्र कहलाएगा। ठीक है, राजस्थान वाला क्षेत्र जो है राजस्थान और गुजरात का कुछ भाग, गुजरात पूरा नहीं आएगा ना भाई, पूरा आ गया है इसमें। कहाँ है महोदय? ओहो, पूरा डिलीट नहीं करना है भैया मैं। ठीक, आओ बता दूं फिर से, आपका राजस्थान वाला क्षेत्र और गुजरात का कुछ भाग क्या कहलाएगा आपका? हरा तो हो ही नहीं सकता, क्या कहलाएगा? मरुस्थलीय क्षेत्र। ठीक है, फिर यहाँ मिलेंगे आपको विंध्य पर्वत श्रृंखला, इस प्रकार से नॉर्मल याद रखना है। ठीक है, छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र मिलेगा यहाँ। देन उसके बाद ये वाला क्षेत्र है आपका सतपुड़ा के घने जंगल, बड़े अनमने जंगल। क्लियर। उसके बाद जो है आपका ये पश्चिमी घाट हो गया, जिसे सह्याद्री श्रृंखला कहा जाता है, और ये हो गया आपका पूर्वी घाट। तो ये मानसून पड़ने से पहले हमें ज़रूरी है कि इतना हमें हमारा दिमाग में, हमारे दिमाग में जो है सारी चीज़ें सेट हो, ताकि मैं जब बोलूँ कि जो है आपका दूसरी शाखा मानसून की आती है और आपका कहाँ से गुजरती है, सतपुड़ा रेंज और विंध्य पर्वत से आगे बढ़ती है, तो ये याद होना चाहिए। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो इतना आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आएगा। पर्वत की स्थिति कुछ इस प्रकार से है और हिमालय के बारे में काफ़ी हमने प्रश्न देखा था। जो बच्चा इसे पहली बार देख रहा होगा पिछला अच्छी तरह से रिवाइज करे। क्लियर। आइए आगे बढ़ते हैं।
अब देखो साथियों, मानसून जानने से पहले हमें जलवायु के बारे में जानना अनिवार्य है और जलवायु के साथ साथ हमें मौसम के बारे में जानना भी अनिवार्य है, क्योंकि जलवायु और मौसम जो है वो किसका कारक है? मानसून का कारक है, मतलब मानसून की उत्पत्ति का कारण है। अब जलवायु क्या होता है? देखो साथियों, एक वृहद भौगोलिक क्षेत्र का लंबे समय तक चलने वाला वह मौसम मान आपका जलवायु कहलाता है। ठीक, तो ये जो है थोड़ा टिपिकल जैसा हो गया। आसान भाषा में समझना है साथियों कि हमेशा जो है आपने ये देखा होगा कि नवंबर दिसंबर में ही ठंडी पड़ती है, है ना, बचपन से अभी तक के देख रहे होंगे। ये देखा होगा कि जुलाई अगस्त के समय जो है वर्षा होती है, अभी वर्षा हो रही है, है ना। उसके बाद आपने ये देखा होगा कि आपका मई और जून के समय में ही हमेशा क्या होता है, गर्मी होती है। तो ये जो है तो आपका उच्चावच स्थिति मौसम का ये हमेशा बना हुआ है। यही चीज़ जो है आपका एक भौगोलिक खंड में बड़े समय तक के चलने वाला मौसम जलवायु कहलाता है, उसी को ही हम अभी समझें। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं वायुमंडल की वह अवस्था लंबे लंबे वर्ष तक समान रहती है, उसे जलवायु कहा जाता है। इसका ड्यूरेशन लगभग 25 से 30 साल है। क्लियर। देन उसके बाद अगर देखा जाए कि मौसम किसे कहा जाता है, तो मौसम जो होता है वो बेईमान होता है, मतलब मौसम कभी भी परिवर्तित हो जाता है। आसान भाषा में समझे कि कभी देखा होगा आपने कि 12 बजे धूप है और अचानक जो है 12:30 बजे बारिश हो रही है, तो मौसम क्या होता है, परिवर्तित होते रहता है, है ना। कभी ठंडी के समय में बारिश हो जाती है, है ना, अब वो उसका कारण भी है, लेकिन क्या है ये मौसम जो है वो कभी भी परिवर्तित होते रहता है। ये समझना है कि ये क्षणिक है, कम समय के लिए, कम समय याद रखना है, ठीक है, कम समय। अब यहाँ देखिए वायुमंडल की वह अवस्था जो लंबे वर्षों तक चलती है, ये गलत लिखा है भाई, है ना, लंबे वर्ष तक के नहीं, कम समय तक के चले वो मौसम या वेदर कहलाता है। क्लियर, ठीक है। वेदर चेक करते हैं ना आप गूगल में कि कल बारिश होने वाली है कि नहीं होने वाली है, तो ये क्या है आपका, इसे समझना अनिवार्य था। आइए अब जो है हम देखें भारत का मानसून या भारत की जलवायु। भारत की जलवायु जो है साथियों वो है आपका उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। क्या है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। तो ये दोनों तथ्यों को समझ ले कि उष्णकटिबंधीय क्यों है और मानसूनी क्यों है। तो याद रखिएगा उष्णकटिबंधीय से तात्पर्य ये है साथियों, इसे जो है हमें ग्लोब में समझना होगा। ग्लोब महोदय हैं, बिल्कुल है। तो आइए देखिए कि ये दिखाई दे रहा है आपको कर्क रेखा। मैंने बताया था कि कर्क रेखा भारत को बीचों बीच से काटते हुए जाती है और 8 राज्यों से ये होके जाती है, है ना, पिछली कक्षा में पढ़ा था हमने। तो आपका 23.5 डिग्री जो आपका उत्तरी अक्षांश में है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या कर्क रेखा, और आपको यहाँ महोदय मिलेंगे मकर रेखा जिसे कहा जाता है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, जो भी क्या है आपका 23.5 डिग्री में स्थित है।
अब ये दोनों के बीच का जो क्षेत्र है ये सूर्य महोदय का पथ मार्ग है, मतलब सूर्य जो है इन्हीं के बीच में है अधिकतर चलता है, तो इसीलिए इस क्षेत्र को उष्ण बना देता है, गर्म बना देता है। यह आपका समझने वाली बात है ना, ये ये नहीं है कि ऐसी परिभाषा लिखी, लेकिन समझना है तो आपका है वनडे एग्जाम में बेहतर तरीके से प्रीलिम्स में अपना कंसेप्ट क्लियर करके जाएंगे, मतलब कंसेप्ट क्लियर करके नहीं, मतलब याद करके जाएंगे, रिलेट करके जाएंगे छोटे छोटे फनी थॉट से, तो आपको वहाँ वो चीज़ पिंच करेगी। क्लियर? तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है ये। क्लियर है? तो ये समझ में आया उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। और भारत का अधिकांश क्षेत्र जो है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसीलिए ये उष्णकटिबंधीय जलवायु वाला क्षेत्र है। अब क्या बोल रहे हैं महोदय, मानसूनी। तो भारत का मानसून जो है वही आधारित करता है भारत की जलवायु को, ठीक है, तो इसी पे ही आधारित है, मतलब मानसून जो है भारत में आता है और यहाँ की जलवायु को निर्धारित करता है। पानी ना गिरे तो क्या वहाँ जो है आपका ठंड अच्छी तरह से पड़ेगी, या आपका ठंड ठंड तो चलो ठीक पड़ जाएगी, अगर पानी ना गिरे तो वहाँ क्या हम अच्छी तरह से खेती कर पाएंगे, किसानी कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सब सारे कारक क्या है, कारक यही है कि मानसून पे भी जो है भारत की जलवायु क्या है, आधारित है, ठीक है। और अगर कहेगा भारत की अधिकतर कृषि किस पे आधारित है, तो वो भी बिल्कुल मानसून पे ही आधारित है। तो इतना आप लोग को समझ में आया होगा। अब मानसून महोदय क्या है, तो मानसून महोदय शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है, मौसम नाम के शब्द है, लिखाया होगा यहाँ कि मानसून शब्द की उत्पत्ति शब्द से हुई है। तो याद रखिएगा साथियों, टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ, मौसम शब्द से हुई है। और मौसम शब्द किसका है, आपका अरबी शब्द है ये, ठीक है, अरबी भाषा का शब्द है। तो मौसम शब्द से हुई है, जिसका अर्थात होता है, जिसका मर्थ मतलब होता है हवाओं की दिशा ऋतुओं के अनुसार बदल जाना, हवाओं की दिशा ऋतुओं के अनुसार बदल जाना, इसका मतलब होता है, ठीक है। किसी भी स्थान या देश की जलवायु किस पे निर्धारित होती है, तो वहाँ के क्लाइमेट आपका, वहाँ की जलवायु किस पे आधारित होती है, तो यहाँ देख सकते हैं उस स्थान की समुद्र तल से दूरी कितनी होगी, उस स्थान की अक्षांशीय स्थिति क्या है, लैटिट्यूड पोजीशन क्या है। जैसे मैंने पिछली बार बताया कि भारत जो है कर्क रेखा और मकर रेखा, ये दो लोगों के बीच में भारत का अधिकांश भाग आता है, मतलब दो रेखाओं के बीच में अधिकांश भाग आता है, इसलिए उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जलवायु का क्षेत्र कहलाता है। तो वैसे ही क्या है अक्षांशीय स्थिति, उस स्थान की ऊंचाई क्या है, तो याद रखिएगा साथियों, आपका यहाँ मिलेगा हरियाणा वाला क्षेत्र और यहाँ मिलेगा आपका शिमला वाला क्षेत्र, ये एक ही अक्षांशीय स्थिति में है, लेकिन यहाँ का जलवायु अलग है और यहाँ की जलवायु अलग है। कारण क्या है कि आपका हिमाचल प्रदेश जो है वो ऊंचा है और आपका हरियाणा वाला क्षेत्र जो है वो नीचे है, इसी वजह से वहाँ की जलवायु में परिवर्तन पाया जाता है। एकदम नॉर्मल वे पे समझना है। वहाँ पर पहाड़ों की स्थिति कैसी है, जैसे कि हमने पहाड़ों की स्थिति देखी, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट और साथ में जो है आपका विंध्य पर्वत श्रृंखला, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, अरावली पर्वत श्रृंखला के बारे में देखा। यहाँ छोटा नागपुर का पठार मिलेगा, यहाँ पूर्वोत्तर राजा राज्य में आपको डाफला, अबीर, मिसमी, ये सारे गारो की पहाड़ी, खासी की पहाड़ी, जयंती की पहाड़ी, ये सब सारी चीज़ें कहाँ मिलेगी आपको? आपका मेघालय में मिलेगी। तो ये सब की वजह से ही जो है हमारे यहाँ मानसून जो है वो बेहतर तरीके से जलवायु जो है हमारे यहाँ बेहतर तरीके से जो है निरंतर बनाए रखता है, निरंतरता अपनी बरकरार रखता है। क्लियर? तो आइए अब आगे बढ़ते हैं। ये हो गए महोदय का उपयोग। अब देखो दक्षिणी पश्चिमी मानसून, अब इसे क्यों लिखा गया है? तो याद रख लो, भारत में जो मानसून आता है वो आता है दक्षिणी पश्चिमी मानसून की वजह से, जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून भारत में प्रवेश करता है। क्षमा चाहूँगा, फिर से बताना चाहूँगा आप लोग को कि भारत जो है वो दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो है, मतलब भारत में दक्षिणी पश्चिमी मानसून प्रवेश करता है, मतलब भारत में अधिकांश वर्षा जो होती है वो किसकी वजह से होती है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून की वजह से होती है। तो भारत का अगर मानसून कहा जाएगा, अधिकतर मानसून किससे प्रभावित होता है? तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून। इसे हम आसानी से समझते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। आओ देखो भाई, ये है पृथ्वी महोदय। तो पृथ्वी महोदय याद रखना है कि ये है भूमध्य रेखा, और भूमध्य रेखा एकदम आसानी से समझना है, जीरो डिग्री इक्वेटर, यहाँ से उत्पन्न होती है आपकी हवाएं, ठीक है, यहाँ से हवाएं उत्पन्न हुई और ये जाके भारत पहुंचती है। यही जो है जब आपका भूमध्य सागर से हवा उठेगी तो जल से उठेगी, और जल से क्या लेके जाएगी आपका जलवाष्प साथ में लेके जाएगी, और जब जलवाष्प जो है साथ में लेके जाएगी तो वही जो है भारत में वर्षा का कारण बनती है। तो कहाँ से प्रवेश कर रही है? मैंने क्या दिशा बनाई है आपका, ये वाला क्षेत्र भारत का दक्षिणी क्षेत्र है और ये क्षेत्र है आपका पश्चिमी क्षेत्र। तो दक्षिण पश्चिम से क्या करेगा, ये एंटर करेगा, और जहाँ से हवा एंटर करती है, जहाँ से हवा प्रवेश करती है, उसी दिशा को ही क्या किया जाता है, नामकरण किया जाता है उस दिशा का। क्लियर? तो दक्षिण दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र से एंट्री ले रही है तो आपका क्या कहलाएगा, दक्षिणी पश्चिमी मानसून। क्लियर है? आगे बढ़े तो आपका दक्षिणी पश्चिमी मानसून क्लियर हुआ आपका कि कैसे आएगा। अब देखो ये जो है तीन शाखाओं में विभक्त होती है। यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको, सबसे पहले एक जून याद रखना है, एक जून, एक जून में प्रवेश करेगा कहाँ, केरल के मालाबार तट में, और यहाँ अत्यधिक वर्षा करेगा। लेकिन आपका यहाँ मिलेगा इस पश्चिमी घाट पर्वत और आपका आंध्र प्रदेश का क्षेत्र और तमिलनाडु का क्षेत्र। तमिलनाडु ये महोदय है, ये तमिलनाडु और साथ में इसके साथ जुड़े हुए हैं आंध्र प्रदेश। तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का क्षेत्र को वृष्टि छाया प्रदेश कहा जाता है। क्या होता है रेन शेडो एरिया या वृष्टि छाया प्रदेश के वहाँ मानसून वहाँ की पर्वतों की ऊंचाई की वजह से पहुँच नहीं पाता है, इसीलिए पश्चिमी घाट को याद रखना है, मालाबार तट को। तो आपका यहाँ क्या मिलेगा, सबसे ज्यादा वर्षा, और सबसे ज्यादा वर्षा होगी तो यहाँ क्या मिलेंगे, सदाबहार वन मिलेंगे। क्लियर है? तो इसे याद रखना है। दूसरी शाखा जो है आपका मुंबई से एंटर ले, एंटर लेती है और आपका इस तरफ से एंट्री लेके आपका ये मिलेगा सतपुड़ा रेंज, सॉरी विंध्य विंध्य पर्वत श्रेणी, और ये आपका सतपुड़ा रेंज। तो यहाँ से ऐसे करके क्रॉस करके ये आगे बढ़ती है। तीसरी शाखा जो है आपको यहाँ दिखेगा गुजरात वाले एरिया से एंट्री कर रही है और आपके हिमालय वाले क्षेत्र में वर्षा करेगी, ठीक है। तो आपका इस प्रकार से याद रखना है कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून इस प्रकार से प्रवेश करती है। अब याद रखना है साथियों, ये मानसून जो है कितने प्रकार से विभक्त होती है। तो साथियों सबसे पहले आपका जाएगा कि अरब सागर, ये अरब सागर मिलेंगे यहाँ, ठीक है, अरब सागर, और ये आपका बंगाल की खाड़ी या बे ऑफ बंगाल। तो आपका ये एंट्री लेगा अरब सागर वाली शाखा से और यही सबसे अत्यधिक प्रभावित करेगा आपका भारत की कृषि को या भारत में वर्षा को। अरब सागर से आने वाली दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है। लेकिन यही दक्षिणी पश्चिमी मानसून आते आते जो है आपका विभक्त हो जाती है। अरे बोर्ड महोदय खुश हो गए, चलो कोई बात नहीं, नहीं हुए तो आपका, अरे वाह, ठीक, ये जो है आपका यहाँ से विभक्त होगी दक्षिणी पश्चिमी मानसून। अब ये ज़्यादा नाराज हो गए, आओ भाई यहाँ देख लें, ठीक। तो ये जो है अरब सागर वाली शाखा से आगे बढ़, सॉरी बंगाल की खाड़ी वाली शाखा से आगे बढ़ेगी, इसे मिटाल देते हैं। ये आपका अरब सागर, बंगाल खाड़ी, बार बार अरब सागर निकलता है भाई, बंगाल की खाड़ी वाले से आगे बढ़ेगी और सबसे पहले हमारे यहाँ आपका ले लो अंडमान और निकोबार, यहाँ मई के क्षेत्र में 25 मई में, 25 मई में यहाँ वर्षा हो जाएगा अंडमान निकोबार में। कौन सी आपका मानसून हवा से? तो दक्षिण पश्चिमी बंगाल की खाड़ी की ओर जाने वाली आपका मानसूनी हवाओं द्वारा, ठीक है। तो इसे भी याद रख सकते हैं। फिर ये ऊपर चले जाएगी म्यांमार वा-, म्यांमार वाले क्षेत्र में। तो इतना कंसेप्ट हमें याद रखना है मानसून के अकॉर्डिंग। अब जो है हम आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक है। अब महोदय ये है आपका लौटता हुआ मानसून। कौन सा है आपका लौटता हुआ मानसून? जब मानसून हवाएं जो है आपका ऊपर पहुंचती है, वहां से जब वापस आती हैं तो आपका सबसे ज़्यादा वर्षा कराती है तमिलनाडु में। तो याद रखिएगा इसे ही कहा जाता है आपका उत्तर पूर्वी मानसून। क्या कहा जाता है? उत्तर पूर्वी मानसून। क्लियर? इससे इसकी किस कहाँ हो रहा है आपका वर्षा? तो तमिलनाडु में वर्षा होती है उत्तर पूर्वी मानसून की वजह से। क्लियर? आगे बढ़े, अगला है। अब देखो भाई इसे भी जानना जरूरी है, पश्चिमी विक्षोभ क्या है या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या है। तो आपका भूमध्य सागर वाला क्षेत्र जो है आपका, वहाँ से उत्पन्न होती है हवाएं, और वो हवाएं जो है कहाँ पहुँचती हैं आपके पंजाब वाले क्षेत्र में। इवन आपका भारत के मैदानी क्षेत्रों में भी जो है आपका ठंड के समय में यहाँ वर्षा करती है। कब कराती है? ठंड के समय में वर्षा होती है। किसकी वजह से? तो पश्चिमी विक्षोभ से। और याद रखिएगा साथियों, गेहूं की खेती के लिए ये बहुत ही आपका क्या है, लाभदायक है। इसीलिए जो है भा-, भारत के पंजाब वाले क्षेत्र के जितने भी गेहूं की खेती करने वाले हैं, इस आपका पवनों का इंतजार करते हैं और ठंडी के समय में गेहूं का आपका उत्पादन करते हैं। क्लियर? आगे बढ़े।
अब देखो प्रश्न महोदय यहाँ से प्रारंभ होता है हमारा, तो अब सोच समझ के प्रश्नों को करना है। भारत में मानसून की उत्पत्ति निम्नलिखित पवनों के किसके द्वारा होती है? तो भारत में मानसून निम्नलिखित पवनों में किसके द्वारा होती है? तो दक्षिणी पश्चिमी पवन की वजह से होती है आपका क्या, भारत में आपका मानसून की उत्पत्ति। क्लियर? आगे बढ़े, आइए। उसके बाद क्या हुआ, ये दक्षिणी पश्चिमी पवने, ये बताया मैंने आप लोग को डिटेलिंग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो याद रखिएगा मित्रों कि आपका भारत में राजस्थान के मरुस्थल वाले क्षेत्र में अधिक तापांतर पाया जाता है। और ये क्यों? क्योंकि रेतीली जगह होने की वजह से, मरुस्थलीय क्षेत्र होने की वजह से जब गर्मी में धूप ज़्यादा पड़ता है तो उतना हीट उत्पन्न होता है, लेकिन जितना आपका शाम ढलते जाती है और हीट कम हो जाता है तो ठंडा हो जाता है वो क्षेत्र, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। क्लियर? आगे बढ़े। तमिलनाडु में मानसून के सामान्य महीने कौन से हैं? तो याद रखिएगा साथियों, मैंने बताया कि मानसून लौटता हुआ मानसून या उत्तर पूर्वी मानसून जो है वापस लौटता है और तमिलनाडु में वर्षा करता है नवंबर दिसंबर में। इसीलिए तमिलनाडु के जितने भी कृषक वर्ग के लोग हैं वो इंतज़ार करते हैं किसका, लौटते हुए मानसून का, और नवंबर दिसंबर में जो है क्या करते हैं, अपने कृषि करना प्रारंभ करते हैं। क्लियर? आगे बढ़ें। अगला है, निम्नांकित क्षेत्रों में कौन सा मानसून की अरब सागर शाखा से अधिक प्रभावित नहीं होता? ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिए साथियों। दरअसल क्या बताया मैंने आप लोग को कि भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून की वजह से क्या होता है, आपका वर्षा होती है, ठीक। अब दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो है वो कहाँ से उत्पन्न हो रही है, भूमध्य सागर से आ रही है और भारत में एंट्री ले रही है। एक हो गया आपका अरब सागर की शाखा, ठीक है। इस प्रकार से देखें तो ये हो गया आपका अरब सागर वाली शाखा, और ये दक्षिणी पश्चिमी मानसून आगे बढ़ के आपका बंगाल की खाड़ी की ओर आगे बढ़ती है और यहाँ से टर्न ले देती है, आपका इन क्षेत्रों में वर्षा करती है, जैसे छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र। तो वहीं पूछा है तो पश्चिमी घाट में तो भैया ये पहुंच जाते हैं अरब सागर वाले, दक्कन का पठार भी वहीं से प्रभावित होता है। मध्य प्रदेश बताया कि दूसरी शाखा जब पहुंचती है तो आपका विंध्य पर्वत और सतपुड़ा पर्वत के बीच मध्य प्रदेश वाले क्षेत्र में आप सबसे ज़्यादा वर्षा करती है। लेकिन छत्तीसगढ़ में आपका लगभग एट्टी परसेंट के अकॉर्डिंग जो है आप अप्रॉक्स आपका वर्षा होती है, किसकी वजह से, बंगाल की खाड़ी से आने वाली दक्षिण पश्चिमी मानसून की वजह से। क्लियर है? तो ये याद रखना है। आगे बढ़े। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा होती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कहेगा कि अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा, तो अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा होती है, औसत को नहीं भूलना है, सिक्किम राज्य में। क्लियर है साथियों? अधिकतम औसत वार्षिक वर्षा सिक्किम राज्य में होती है। क्लियर?
और बाकी जो है ज़्यादा होने वाले प्रभावित वाले क्षेत्र है। उसके बाद है आपका प्रश्न क्रमांक छः, भारत की मतलब वो याद करने योग्य नहीं है तो सिक्किम याद रखना है, अधिकतम औसत वार्षिक आपका वर्षा। क्लियर। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है, तो जैसा कि मैंने बताया कि उत्तर पश्चिमी, सॉरी उत्तर पश्चिमी कहाँ होगा आपका, दक्षिण पश्चिमी होगा ना, तो दक्षिण पश्चिमी मानसून उत्तर पश्चिमी मानसून दिख रहा था। दरअसल यहाँ से थोड़ा फोकस कमजोर रहता है साथियों ना। उत्तर पूर्वी मानसून में कहाँ किस कहाँ होता है आपका, तमिलनाडु में होता है, वापस होती हुई मानसून तमिलनाडु में होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है इन तथ्यों को। क्लियर। आगे बढ़े, भारत में सर्वाधिक वर्षा खालिस्तान क्षेत्र में होती है। तो देखना साथियों, अगर सभी ऑप्शन में मेघालय दे दे तो जो है इस प्रकार के ऑप्शन का उपयोग करना, लेकिन अगर जहां एक ऑप्शन में मेघालय ही दिया रहेगा ना तो आंख बंद करके आंसर लगा देना, ठीक है। तो पश्चिमी घाट हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय वाले क्षेत्र में सबसे ज़्यादा या सर्वाधिक वर्षा होती है। सर्वाधिक वर्षा मतलब कि अत्यधिक वर्षा होती है आपका कहाँ, पश्चिमी घाट में, मालूम है आपका। ये हो गया, मान के चलो ड्रॉ कर लेते हैं आपका एक बार फिर से, ठीक है। तो आपका ये रहा पश्चिमी घाट और ये यहाँ सबसे ज़्यादा वर्षा होगी एक जून में आने के पश्चात। हिमालय वाले क्षेत्र में जो है आपका तीसरी वाली शाखा जाएगी तो यहाँ वर्षा होगी अत्यधिक, और आपका यहाँ जो है पर्वतों की स्थिति के अनुसार मेघालय वाले क्षेत्र में सबसे ज़्यादा आपका वर्षा होगी। गारो की पहाड़ी, खासी की पहाड़ी, जैंतिया की पहाड़ी, आपका चेरापंच चेरापूंजी स्थित है, है ना वहाँ। और आपका कहेगा मासिन राम, अभी वर्तमान में देखा जाएगा तो मासिन राम जो वहाँ सबसे ज़्यादा या सबसे अत्यधिक वर्षा हो रही है। तो आंसर आपका क्या होगा, मासिन राम। क्लियर। आगे बढ़े, प्रश्न में आपने को देखने को मिलेगा। तो चेरापूंजी स्थित है, तो चेरापूंजी कहाँ है आपका, खासी की पहाड़ी में स्थित की पहाड़ी में क्या है आपका मासिन राम। अत्यधिक वर्षा, सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ होगा आपका, मासिन राम में, अभी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में। नागा की पहाड़ी या नागा की पहाड़ी नागालैंड में है, ठीक है। आगे बढ़े, तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः जिन कारणों से होती है वे है। ओके ठीक है, तमिलनाडु में अधिकांशतः वर्षा कहाँ से होती है, तो उत्तरी पूर्वी मानसून की वजह से होती है। क्लियर। आगे बढ़े, अगला है भारत में उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा होती है, तो उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभ की वजह से। गेहूं की फसल के लिए बहुत अनिवार्य है, पश्चिमी विक्षोभ के बारे में मैंने बताया। अगला है भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र वनो वने पतझड़ वाले जंगल में घिरे हैं? वने नहीं होगा भाई, है ना, ये गलत होगा यहाँ। भारत में किस राज्य का सर्वाधिक क्षेत्र पतझड़ वाले जंगल से घिरा हुआ है, तो याद रखिएगा महाराष्ट्र, सॉरी आपका मध्य प्रदेश, क्षमा चाहूंगा भाई, है ना, माँ दिखा तो मैं महाराष्ट्र मार दिया। मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र जो है आपका सबसे ज्यादा पतझड़ वाले वन पाए जाएंगे, कहाँ आपका, मध्य प्रदेश में। क्लियर।
आगे बढ़े, निम्नलिखित में से किसका सुमेलित नहीं है? अब देखो, देखें कान कौन कौन से कहाँ कहाँ है। तो सुंदरवन पश्चिम बंगाल में है, याद करते जाइएगा। पश्चिम बंगाल में क्या है? सुंदरवन का डेल्टा सही है। भीतरकनिका होगा, मीतरकणिका नहीं होगा। तो भीतरकनिका कहाँ है आपका? उड़ीसा में है, क्लियर, सही है। पीचवरम जो है तमिलनाडु में, बिल्कुल सही। वेम्बनाड जो है कर्नाटक में नहीं, कहाँ है आपका? केरल में है। तो प्रश्न क्या पूछा? प्रश्न पूछा सुमेलित नहीं है, तो यही जो है आपका आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा सुंदरवन कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। भीतरकनिका कहाँ है आपका? उड़ीसा में है। पीचवरम कहाँ है? तमिलनाडु में है। और वेम्बनाड कहाँ है? तो आपका केरल में है। क्लियर, आगे बढ़े। वेम्बनाड झील सुने हो ना? वेम्बनाड झील के बारे में विशेषता बताओ कमेंट बॉक्स में तुरंत। चलो, लीसा प्राप्त होता है, तो लीसा कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये है वनस्पति से रिलेटेड प्रश्न, तो याद रखिएगा लीसा प्राप्त होता है आपका चीड़ के वृक्ष से। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है सामाजिक वानिकी में प्रयुक्त बहुउद्देशीय वृक्ष का एक उदाहरण है। याद रखिएगा सामाजिक वानिकी में अगर बहुउद्देशीय वृक्ष का एक उदाहरण है तो याद रखिएगा खेजरी, जो कि आपका किसमें बहुत प्रसिद्ध है? आपका औषधि के क्षेत्र में। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है निम्नलिखित में से, ठीक, खेजरी का एक बार आप जरूर पढ़िएगा उसे। क्लियर, अगला है निम्नलिखित में से किस राज्य में वनों का वर्गीकरण अर्ध उष्णकटिबंधीय के रूप में किया जाता है? तो याद रखिएगा आपका साथियों अर्ध अर्ध उष्णकटिबंधीय क्षेत्र आपका कहलाएगा मध्य प्रदेश। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है निम्नलिखित में से तत्वतः कौन सी एक हिमालयीय वनस्पति है, वनस्पति में जाती जाती नहीं है? अरे ये बोल रहा है कि हिमालय वनस्पति के अंतर्गत नहीं, मतलब आपका नहीं जानी जाती। देख लेते हैं भाई, है ना। प्रश्न है निम्नलिखित में तत्वों में कौन सा तत्वतः कौन सी एक हिमालयी वनस्पति में नहीं जानी जाती? ठीक है, तो जाती नहीं है, अब लिखा गया है नहीं जानी जाती, तो देख लेते हैं भाई। ठीक है, ये महोगनी नहीं पाई जाती भाई। बाकी जो है जूनिपर हो गया, सिल्वर फल हो गया, स्प्रूस हो गया, ये सब सारे क्षेत्र जो है हिमालयी वनस्पति के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, महोगनी का आंसर बताओ क्या है, कहाँ मिलेगा? या हमारे भारत में नहीं मिलता। ये ऑप्शन आप लोगों को मैं बता दिया एक उदाहरण कि भारत में जो है आपका महोगनी नहीं मिलता, महोगनी कौन से देश में मिलता है। क्लियर, आगे बढ़े। निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? तो याद रखिएगा साथियों, समुद्र तल से सबसे ऊंचाई में पाए जाने वाला देवदार का वृक्ष होता है, जो कि हिमालयी क्षेत्र में प्राप्त होगा। फिर उसके बाद साल, चीड़ और सागौन वाला क्षेत्र आपको जो है नॉर्मल बहुत सारी जगह में देखने को मिलेगा। देवदार जो है सबसे ऊंचाई में आपका पाया जाता है। आगे बढ़े। भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की उपस्थिति है। ओके, देख लेते हैं भाई, याद रखिएगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या आपका सदाबहार वन कहा जाता है इसे ही, तो ये आपका कहाँ मिलेगा? असम और केरल में। आइए नक्शे में इसे समझा दूं एक बार नॉर्मल वे पे। तो मान के चलो महोदय, ये हमारे भारत का नक्शा है, ठीक है, त्रिपुरा ज़्यादा, मिजोरम ज़्यादा बड़ा बन गया, कोई बात नहीं। ये रहा, तो ये मिलेगा आपको पर्वतीय वन है इधर, ठीक है, लिखते जाना, नोट करते जाना। ये पर्वतीय वन के अंतर्गत आएगा। ये क्षेत्र पूरा सदाबहार वन के अंतर्गत आएगा, ठीक, ये भी सदाबहार वन, केरल का तट। उसके बाद आपका ये आपका कटीले वन के अंतर्गत आएंगे, इधर कटीले वन मिलेंगे आपका गुजरात राजस्थान वाले क्षेत्र में। उसी प्रकार आपका तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में कटीले वन मिलेंगे। क्लियर है। तो आपका एक परिप्रेक्ष्य, ये आपका मैंग्रोव वन मिलेगा, जहाँ जहाँ जो है आपका दक्षिण भारत में जहाँ जहाँ डेल्टा बनेगा मैंग्रोव वन मिलेगा, ठीक। और ये है जो आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो आपका एक प्रश्न क्या पूछा कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन या सदाबहार वन कहाँ पाए जाएंगे, तो असम और केरल वाले क्षेत्र में। क्लियर, आगे बढ़े। सूची एक को सूची दो में सुमेलित करते हैं, चलो कर देते हैं भाई। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहाँ है आपका? साइलेंट वैली, साइलेंट वैली कहाँ है? ठीक है, ऑप्शन बताओ, तुरंत आंसर बताओ, ये पता होना चाहिए साइलेंट वैली कहाँ है। शंकु वृक्ष वन कहाँ मिलेंगे? हिमाचल प्रदेश वाले क्षेत्र में चिड़ुए वगैरह के वृक्ष। कच्छ वनस्पति या मैंग्रोव वन सुंदरवन वाले क्षेत्र में मिलेगा। पतझड़ वन कहाँ मिलेगा? राजस्थान में मिलेगा। राजस्थान और मध्य प्रदेश एक साथ जुड़ा हुआ है ना, तो पतझड़ वन वहाँ मिलेंगे, नहीं तो कटीले वन भी अत्यधिक कहाँ मिलेंगे? राजस्थान में। तो क्या हो जाएगा? ए का फोर, ए का फोर कहाँ दिखाई दे रहा है? ये रहा, इसका आंसर मिला लीजिएगा। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है लंबी जड़ों और नुकीले कांटों अथवा शूलयुक्त झाड़ियों और लघु वृक्षों वाले आरक्षित अवरुद्ध वन सामान्य रूप से पाए जाते हैं। बाप रे बाप, कितना बड़ा प्रश्न प्रश्न है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो नुकीले कांटों वाले वृक्ष पाए जाएंगे या आपका वृक्ष पाए जाएंगे पश्चिमी आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में। मैंने बताया पश्चिमी आंध्र प्रदेश और आपका तमिलनाडु वाले क्षेत्र में कटीले वन पाए जाते हैं। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है। तत्काल लगाओ आंसर, याद रखिएगा, गंगा के मैदान की पुरानी मिट्टी कहलाती है बांगर और नई मिट्टी कहलाती है खादर। क्लियर, ठीक, आगे बढ़े। निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा की जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? तो आपका याद रखना साथियों, बलुई दोमट मिट्टी जो होती है ना, बलुई दोमट मिट्टी जो होती है उसकी जल धारण क्षमता सबसे कम होती है, तो ये आप याद रख सकते हैं। उसी प्रकार लेटराइट मिट्टी की भी जो है आपका, या मुरुमी या भाटा मिट्टी की आपकी जल धारण क्षमता सबसे कम होती है। काली मिट्टी की जल धारण क्षमता जो है सबसे अत्यधिक होती है। क्लियर है। अगला प्रश्न है लवण प्रभावित मृदाओं का सर्वाधिक क्षेत्रफल पाया जाता है। तो याद रखिएगा साथियों, लवण प्रभावित, लवण प्रभावित मतलब कि आपका जहां लवण की मात्रा सबसे ज्यादा पाई जाएगी वो आपका कौन सा क्षेत्र रहेगा? गुजरात। क्लियर है, गांधी जी डांडी मार्च किए थे ना, क्लियर, तो आपका गुजरात। आगे बढ़े। अगला प्रश्न है पश्चिमी राजस्थान में मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होती है? तो याद रखिएगा साथियों, पश्चिमी राजस्थान वाले क्षेत्र में कैल्शियम की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। क्लियर, पश्चिमी राजस्थान बोलेगा तो उधर कैल्शियम की मात्रा मिलेगी, राज गुजरात बोलेगा तो आपकी लवण की मात्रा सबसे अत्यधिक होगी। क्लियर, आगे बढ़े।
अगला है, इस मृदा को सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वे नमी को रोक कर रखती है, वह कौन सी मिट्टी है? तो आदरणीय सम्माननीय काली मिट्टी, ठीक है। काली मिट्टी का स्थानीय नाम बताओ छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर के छात्रों कमेंट बॉक्स में। क्लियर, आगे बढ़े। भारत में सबसे बड़ा मिट्टी वर्ग कौन सा है? तो याद रखिएगा आपका कछारी मिट्टी, या इसे ही कहा जाता है आपका जलोढ़ मिट्टी। क्या कहा जाता है? जलोढ़ मिट्टी या कछारी, कछारी मिट्टी की सबसे ज्यादा जो है वर्ग पाया जाता है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है लेटेराइट मिट्टी मिलती है। लेटेराइट मिट्टी याद रखिएगा साथियों अधिकतर केरल वाले क्षेत्र में मिलेगा, और आपका यहाँ इसका आंसर होगा महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में भी आपका क्या है, उत्तर प्रदेश में तो नहीं, हिमाचल प्रदेश में भी नहीं, पंजाब वाले क्षेत्र में भी नहीं। तो लेटेराइट मिट्टी, मुरुम मिट्टी, भाटा मिट्टी महाराष्ट्र क्षेत्र में ज़्यादा प्राप्त होता है। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है काल बैसाखी क्या है? तो काल बैसाखी जो है आपका नार्वेस्टर कहा जाता है जिसे, जो कि आपका ग्रीष्मकालीन चलने वाला तूफान कहलाता है। ये क्या कहलाता है? काल बैसाखी। और ये पश्चिम बंगाल में इसका नाम दिया गया है काल बैसाखी। तो इसे प्रश्न पूछा गया है तो भूलना नहीं है। वही आपका ग्रीष्मकाल में जो तूफान उठता है उसे काल बैसाखी कहता है। और हमारे यहाँ ग्रीष्मकाल में जो आपकी हवाएं चलती है, पवनें कहती है, चलती है, उसे क्या कहा जाता है? आंसर बताओ कमेंट बॉक्स में। भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों द्वारा प्राय प्राय प्रभावित क्षेत्र, तो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों द्वारा प्रभावित जो आपका क्षेत्र है वो आपका कहलाएगा मालाबार तट, तो आपका इधर है, नहीं होगा, कोरोमंडल तट होगा। ठीक है, गुजरात तट, काठियावाड़ा तट, कोंकण तट आपका गोवा वाला क्षेत्र, मालाबार तट कहाँ कहलाएगा? पश्चिमी वाला क्षेत्र, पश्चिमी घाट वाला क्षेत्र। कोरोमंडल जो है आपका पूर्वी घाट वाला क्षेत्र कहलाएगा आपका उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का। और वर्तमान में एक चक्रवात उठा है जिसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। थोड़ा सजग रहिए, करंट अफेयर्स भी पढ़ते रहिए, आएगा करंट अफेयर लेकिन कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। ठीक है, इतने सारे टास्क दे दिया हूँ, मुझे भी नहीं मालूम है, लेकिन सबका आंसर मेरे को चाहिए। ठीक है, तो एक स्मार्ट स्टडी वे पे एक क्विक रिविजन फॉर्मेट में सारा चीज़ आप कवर करेंगे। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है आम्र वर्षा है, तो याद रखिएगा आमों की बौछार, आम का टक, टपकना या आम की फसल, या बिहार और बंगाल के मार्च अप्रैल में होने वाली वर्षा को कहा जाता है आपका आम्र वर्षा। ठीक है, क्लियर, इतना आप लोगों को क्लियर हो गया। तो इसी के साथ इजाजत चाहूंगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।